नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक आपका ABHISHEK Tutorial पे स्वागत करता हूं। 10वीं का परिणाम जो स्क्रूटनी का है वो आपका आ गया है। तो बिल्कुल यहाँ पे देखिए, जैसे मैं दिखा रहा हूँ बिल्कुल आपको वैसे ही चेक करना है। अगर आप थोड़ी सी भी मिस्टेक करोगे तो आपका स्क्रूटनी का परिणाम दिखाएगा you have not successfully applied. तो आइए हम वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। तो जल्दी से वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, साथ ही साथ चैनल पे पहली बार है तो subscribe कर लें, क्योंकि सबसे पहले मैं इस चैनल पर आपको दिखाया जा रहा है कि Bihar Board 10th का स्क्रूटनी कैसे चेक करना है। सीधा आपको गूगल क्रोम ब्राउज़र पे आना है और यहाँ पे लिखना है इंफ्रा, ठीक है, infra dot Bihar board online dot com. जब ऐसे लिखिएगा तो इस तरह का इंटरफेस आएगा और आपको यहाँ से ध्यान दीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा आप लोग। उसके बाद सर्च कर देना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ से आपका इस तरह का आपका पेज खुल गया। अब यहाँ पर तो लोग खोल ले, ले रहे हैं, कल मैं बताया था तो यहाँ तक तो लोग कर रहे थे, लेकिन बाद में प्रॉब्लम क्या हो रही थी कि उन लोगों को you have not successfully आ रहा था। तो देखिए आपने क्या क्या गलत किया है, मैं बिल्कुल करके दिखाता हूँ, ठीक है। कैसे करने पे you have not successfully लिख देते हैं, तो यहाँ पे बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं यहाँ पे एप्लीकेशन आईडी क्लिक करता हूँ। तो मान लीजिए एप्लीकेशन आईडी है बी एस ई बी, ठीक है, कैपिटल ही डालना सब, ये चीज़ ध्यान रखना कि आप जो भी लेटर डाल रहे हो वो कैपिटल होना चाहिए। B S E B one one two, पहले पूरा वीडियो देख लो उसके बाद खुद से ट्राई करना, ऐसा नहीं कि अभी करने लगो तो फिर गलत हो जाएगा। एस फिर वन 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 ज़ीरो, बिल्कुल ध्यान से डालना है, सेवन थ्री। ये मैंने एप्लीकेशन आईडी यहाँ पे क्लिक कर दिया, ठीक है। अब बारी आती है रजिस्ट्रेशन नंबर की। तो यहाँ पे देखिए रजिस्ट्रेशन नंबर का कॉलम है, तो वहाँ पे मैं रजिस्ट्रेशन नंबर जैसे लोग डाल रहे हैं मैं बिल्कुल वैसे डाल के दिखा रहा हूँ कि क्या क्या प्रॉब्लम होती है। Four two zero two two nine dash nineteen. अब यहाँ पे देखिए मैंने क्लिक कर दिया, तो यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, you have not applied for scrutiny successfully. तो अब देखिए कि मैंने क्या गलती किया है, कि ऐसा क्यों लिखाया, और यही गलती आप लोग कर रहे हैं। ध्यान से देखिए, सेम एप्लीकेशन नंबर है और सेम आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है, और मैं इसी को क्लिक करूंगा तो लिखाएगा you have applied for, यानी कि ये चीज़ नहीं लिखाएगा, डायरेक्ट आपका मार्कशीट खुल जाएगा। तो यानी देखिए ध्यान से कि कैसे आपको करना है। तो मैं देखिए इसी चीज़ को कर रहा हूँ यहाँ से, अगर आपने नोट कर लिया होगा तो ठीक है। यहाँ से देखिए फिर मैं वही चीज़ कर रहा हूँ, B S A B one two A one two A S one one zero one seven three. तो बिल्कुल ध्यान से करना है, थोड़ा सा एक डिजिट भी आप लोग गड़बड़ करोगे ना तो लिखेगा you have not applied for scrutiny. इसका मतलब आपने अप्लाई ही नहीं किया, लेकिन आप तो अप्लाई किए हैं ना, तो इसका मतलब आप कुछ गलत कर रहे हो ऐसा। तो यहाँ पे देखिए मैं क्या, क्या कर रहा हूँ, फोर टू जीरो, बिल्कुल समझाऊंगा आप लोग को भी, टू टू नाइन डैश, ठीक है। इस तरह का मैं यहाँ पे क्लिक किया, आठ three two zero four two zero two two nine eighteen. तो जैसे ही क्लिक करूँगा तो देखिए इस तरह का आपका मार्कशीट खुल जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए करना क्या है। उस टाइम मैंने क्या गलती की थी कि उस टाइम मैंने यहाँ पे आर नहीं लिखा था, ठीक है। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर में आर नहीं लिखा था, आर के बाद डैश नहीं लिखा था, इसी कारण इसमें you have not applied for scrutiny successfully लिखा रहा है, ठीक है, क्लियर। अब उसके बाद आप बोलोगे सर इसमें 18 है और उसमें 19 है, तो देखो यहाँ पे मैं फिर से आपको करके दिखा देता हूँ। देखिए ये क्लिक किए, क्या लिखा है, you have not applied for scrutiny successfully. यानी कुछ भी आप थोड़ा सा भी एरर करते हो, थोड़ा सा भी एरर करते हो तो भी नहीं आएगा, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पे तो 18 गलती से आ गया, मैं 19 करके ही दिखा देता हूँ आपको। चलिए फिर भी देखिए क्या लिख रहे हैं, you have not applied for scrutiny successfully. तो बिल्कुल एप्लीकेशन नंबर सभी लोग सही डाल रहे हैं, लेकिन सभी लोग गलती क्या कर रहे हैं, रजिस्ट्रेशन नंबर डालने में। तो रजिस्ट्रेशन नंबर जैसे मैं बताया हूँ बिल्कुल वैसे ही डालना है, आर लगा के डालना है, आर डैश, उसके बाद नंबर सारा कैपिटल, उसके बाद जो डैश लेकर रजिस्ट्रेशन नंबर है, ईयर है रजिस्ट्रेशन नंबर का उन्नीस अठारह, तो वो जहाँ पे डैश है ना वहाँ पे आपको डैश बिल्कुल लगाना है। ध्यान से देखिए, जहाँ पे डैश है वहाँ पे आपको डैश लगाना है। यहाँ पे आर डैश लिखना है, उसके बाद पूरा लिखना है। ऐसे लिखिएगा जैसे मैं लिखा हुआ यहाँ पे, अगर ऐसे लिखिएगा तो गलती आ जाएगा, यू हैव नॉट अप्लाइड लिखेगा, ठीक है। तो आपको करना है, आप समझ गए बिल्कुल। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में बताइए आपके कितने मार्क्स बढ़े हैं, क्योंकि बहुत लोगों का मार्क्स यहाँ पे बढ़ना शुरू हो गया है। तो बिल्कुल घबराए नहीं, जल्दी से चेक कीजिए, आपका ये चैनल आपके साथ बिल्कुल है। तो जल्दी सब्सक्राइब कीजिए, चेक कीजिए और कमेंट कीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thanks for watching this video.